स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से इस प्लेटफाराम के उपर आज हम बात करें स्नापड्रेगन 675 यानि 675 वर्सिस हीलियो का जो P70 विनिकल के आ गया है उसके बारे में और तीसरा है अपर एकरिन 710 तीनों के अंदर जो है क्या डिफ्रेंस है इंद में से बेस CPU लेते हैं तो नौर्मली आपके सामने आपर सीप्यू होता है तो आप कौन सा सीप्यू मतलब चूज कर सकते हैं इन तीनों के यहां पर थोड़ा सा कंपेरिजन कर लेते हैं तो वीडियो आगे आपर देखते रहें सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों स्नाप ड्रेगन 675 की अंदर भी सपोर्ट है बारा नैनोमेटर टेक्नलोजियों पर यह बना हुआ है फुल एच्डी प्लस रिजोलिशन जो है डिस्प्ले के अंदरी सपोर्ट कर सकता अगर इसे दिये जाएं तो और जीप्यू की कलोग के स्पीड जो है इसकी 2.0 गिगाज अगर जरूरत पड़े तो 2.8 गिगाज तक का यहां पर सपोर्ट दे सकता है मतलब 32 परसेंट यह ब आपके टेक्चर है तो पढ़िया है और 312 तक का जो है जीप्यू आंपर एंटरेनों का सपोर्ट कर लेता है तो आपकी क्या रहा है नीचे कमेंड में बताना जुरूर छादी बात कर लेते हैं यहां पर हीलियो पी 70 की यह भी artificial intelligence मतलब सपोर्ट करता है कुछ-कुछ जो है इसके अंदर सेटिंग्स वेगर artificial intelligence को सपोर्ट करती है वहीं पर जो है फेस ब्यूटी कापी कुछ जो है AI सपोर्ट करता है और 12 नैनोमेटर टेकनोलोजी की वह इसे भी बनाया गया है full HD plus resolution जो है भी सपोर्ट करता है ARM Cortex A73 and A53 octa core CPU यह है तो जो स्नाप्टरेकर का 675 है उससे थोड़ा से यहां पर कमजोर हो गया है तो आगे बात कर लेते हैं इसमें Mali G72 class CPU यहां पर यूज़ किया जाता है तो कुल मिलाकर mid-range या फिर comprise की या फिर budget वाले स्मार्टफोन जो निकल के आते हैं उनके इंदर यह मिलने वाला जैसे की spice है या फिर micromax है इस प्रकार के जो company हो यहां पर यूज़ करती है एस CPU का या पिर इस स्रीज का और क्रीन का जो 710 है यह भी AI सपोर्टेट है बारा नामेटर टेकनलोजी के उपर इसे भी बनाया गया है 2.2 गिगाज पर है और पोरक्स तो है आपर 1.7 गिगाज पर है 53 यहां पर चलती है तो यहां पर जो है हीलियो का जो P70 है वो तो यहां पर दोनों से बीच में से हटा लीजिए तो side में कर दीजिए अब क्रीन 710 और snapdragon 675 यहां पर बचा है तो ठीक है इसमें 2.0 है snapdragon 675 के अ यहां पर Qualcomm snapdragon का यूज करते हैं तो number 1 पर यहां पर आ गया snapdragon 675 अगर आप कोई स्मार्टफोन लेते हैं और आपको मिलता है snapdragon 660 का CPU या फिर snapdragon 675 के अभी स्मार्टफोन आने वाले है सबसे पहले जो स्यामी स्मार्टफोन जल्दी लोन्स करने वाला है तो आप यह स्मार् इन और बंदे मात्रव में